ये कहानी अलादिन नाम के एक राजा के उपर आधारित है जो दिमाग से पूरी तरह पैदल होता है अब पूरी तरह बेवकूफ होने की वज़े से वो अपने देश में क्या क्या करना में करता है ये हम आज की इस एक्स्प्लेनेशन में देखने वाले हैं आज मैं जिस फिल् के बाद से ही उसकी मा को मार दिया जाता है और इसके कुछ साल बादी उसके बाप की भी हत्या कर दी जाती है और अब सिर्फ साथ साल की उम्र में अलादिन वाडिया का राजा बन जाता है इसके बाद सीन यहीं कट होता है और हम कुछ साल बाद का सीन देखते हैं जहां अल अलादिन उसे गोली मार देता है और खुद वो गेम जीत जाता है और इसी तरह वो अलम्पिक में 14 गोल मैडल जीत जाता है इसके बाद अलादिन अपने महल के बाहर आता है और अपनी प्रजा को बोलता है कि जल्दी ही पूरी दुनिया हमारे आगे घुटने टेकेगी हम जल अंदर जाते हैं और उसके निसे बहुत ही चोटी बनी है अब यह देखकर अलादिन को बहुत गुसा आ जाता है और वो अपने सैंटिस नदाल को बुलाने के लिए बोलता है पर इस पर बाकी के सैंटिस उसे बताते हैं कि जब आप पिछली बार यहां पर आया थे तो अप पर इस पर अलादिन हसते वे उसे बोलता है कि मैं भूला नहीं था और फिर वो उस साइंटिस को भी मरवा देता है इसके बाद आलादिन वापस अपने महल में आ जाता है जहां पर उसकी सिक्योरिटी में सिर्फ लड़किया होती है दरसल अलादिन अपनी security के लिए से flood के ही रखता है ताकि बाद में वो औने बजा सके फिर जब अलादिन अपनी कार से बाहर निकलता है तब ही वाए एक आदमी आकर उसे गोली मार देता है पर बाद में हमें पता चलता है कि ये अदमी अलादिन नहीं बलकि उसका duplicate था पिर Lalhein के मांसे जाते ही उसके चाचा तामीर किसी को phone करते हैं और उसे बोलते हैं कि अलादिन इस बार भी बच गया और अब हमें उसके जैसे दिखने वाले किसी ओर को डूढना होगा जो हमारा काम कर सके अब यह देखकर हम viewers को पता चल जाता है कि अलादिन को उसके चाचा तामीर ही मरवाना चाते हैं ताकि वाडिया की पूरी सत्ता उनके हाथों में आ सके इसके बाद ये लोग अलादिन के हमशकल को ढूनना शुरू करते हैं और उन्हें एक आदमी मिल भी जाता है जो बिल्कुल अलादिन की तरह दिखता था पर ये आदमी भी अलादिन की तरह ही दिमाख से पैदल होता है दूसी तरफ हम अलादिन को देखते हैं जो एक हॉलिवूड एक्ट्रेस मेगन फोक्स के साथ पलंग तोड़ रहा होता है और पलंग तोड़ने के बाद वो उसके साथ एक फोटो किचवाता है और वो उस फोटो को अपनी दिवार पर चिपका देता है उसी दिवार पर हम और भी कई सरी लड़कियों की फोटोस देखते हैं जिनके साथ अला दिन अब तक पलंग तोड़ चुका है फिर अगले दिन जब अला दिन वीडियो गेम खेल रहा होता है तब ही महाँ पर उसके चाचा तामीर आते हैं और उसे बोलते हैं कि तुम्हें अमेरिका जाकर अपने परमाणू हत्यार बनाने के बारे में उन्हें सफाई देनी होगी और अगर तुमने ऐसा नहीं किया तो वो लोग अपनी फोज को यहाँ बेचकर वाडिया पर कबजा कर लेंगे अब यह सुनकर अला दिन डिसाइड करता है कि वो अमेरिका जाएगा फिर अलादिन अमेरिका आ जाता है और अमेरिका के लोग सड़कों पर उसके खिलाफ नारे लगाते हैं दरसल अमेरिका के लोग चाते थे कि वाडिया में डैमुक्रेसी हो और कोई भी बेवकूफ और पागल राजया उन पर अत्याचारना करे इसके बाद अलादिन अपने security head से मिलता है जिसका नम Clayton होता है और वो अलादिन को बिल्कुल भी पसंद नी करता था फिर जब रात को अलादिन अपने hotel में सो रहा होता है तब ही वहाँ पर Clayton आता है और वो उसको kidnap कर लेता है वो उसे एक torture room में लेके जाता है और वहाँ पर वो अलादिन को अपने अचिर ने वाला है पर अलादिन उसके हतियारों का मजाक उडाने लगता है जिससे गुसा होकर क्ली टौन उसकी दाड़ी गाड़ देता है फिर वो उसकी दाड़ी को जला देता है पर दाड़ी पर लग उसका हमशकल उसके चाचा तामीर के साथ वहाँ पर भाशन देने के लिए जा रहा है। दुकान पर काम करोगे पर इस पर अलादिन उसे बोलता है कि मैं चूतियों के साथ काम नहीं करता और ये बोलकर वो वहां से चला जाता है। अलादिन सडकों पर भटक रहा होता है और तभी वहां उसे नदाल दिखता है जिसे उसने कई सालों पहले मरवा दिया था अलादिन नदाल को जिंदा दिखकर हैरान हो जाता है और वो उसका पीछा करने लगता है पीछा करते वे अलादिन एक बार में पहुँच जाता है जहां पर सिरिफ वो ही लोग आते थे जो अलादिन से नफरत करते थे तब ही महाँ पर काम करने वाला एक आदमी अलादिन को पैचाल लेता है और वो सभी को बता देता है कि ये अलादिन है दरसल उस बार में जितने भी लोग थे उन सभी को अलादिन ने मरवा दिया था पर उन में से कोई भी मरा नहीं था और वो सब भाग कर अमेरिका आ गए थे इसके बाद वो सभी अलादिन को पकड़ लेते हैं और उसे मारने की कोशिश करते हैं वो अलादिन को टपकाने ही वाले होते हैं कि तभी हमाप नदाल आ जाता है और उन सभी को बोलता है कि ये मेरा कजन है धरसल यहाँ पर नदाल ने अलादिन को पहचाल लिया था इसके बाद नदाल उसे पूछता है कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो तो अलादिन उसे बताता है कि उसके चाचा तामीर ने उसे दोका दिया और वो वाडिया पर कबजा करना चाते हैं फिर अलादिन नदाल को बोलता है कि तुम्हें मेरी हेल्प करनी होगी जिसपर नदाल मान तो जाता है पर वो उसे बोलता है कि मुझे मेरी नोकरी वापस चाहिए जिसपर अलादिन भी मान जाता है फिर अगले दिन अलादिन और नदाल उस होटल के पास जाते हैं जहां पर अलादिन का हम शकल रहता है तब ही मापर अलादिन जोई को देखता है और उससे छुपने लगता है फिर नदाल उसे पूछता है कि तुम ऐसा क्यों कर रहे हो तो अलादिन उसे बताता है कि मुझे वो लड़की बिल्कुल भी पसंद नहीं है जिसपन नदाल उसे बोलता है कि अगर तुम इस लड़की को जानते हो तो उसकी मदद से हम इस होटल में आसानी से पहुंच सकते हैं अब अलादिन ना चाते वेबी जोई की शॉप में काम करने लगता है पर वहाँ पर वो डंग से काम करने की वज़े सबी चीजों को बिगार देता है फिर अलादिन को नदाल का कॉल आता है और वो उसे बताता है कि मैंने सारा प्लैन बना लिया है हम कैंटीम के सामान के बहाने से उस होटल में जाएंगे और वहापन नकली अलादिन को हटा कर उसकी जगह असली अलादिन को ले आएंगे अब अलादिन को ये प्लैन अच्छा लगता है और इसके साथ साथ उसे धीरे धीरे जोई भी पसंद आने लगती है जिसकी वज़े से अब वो शॉप में अच्छे से काम करने लग जाता है और वो उसकी शॉप का पूरा नक्षा ही बदल देता है फिर एक दिन शॉप में एक ओरत को लेबर पेन होने लगता है और उस समय इतना वक्त नहीं था कि उसे हॉस्पिटल ले जाये जा सके अब अलादिन को पता नहीं होता कि डिलिवरी कैसे करवा जाती है पर फिर भी वो उस औरत की सक्सेस्फुल डिलिवरी करवा देता है अब ये देखकर जोई भी अलादिन से इंप्रेस हो जाती है और उसे उससे प्यार हो जाता है फिर जोई अलादिन को बोलती है कि वो अपनी पूरी जिंदेगी उसकी साथ बिताना चाती है पर इससे पहले अलादिन उसे बोलता है कि मैं तुम्हे कुछ बताना चाता हूँ औ और वो अपने देश में डिक्टेटर्शिप नहीं चाते अब ये सब देखकर अलादिन को लगता है कि शायद उसे कोई भी पसंद नहीं करता इसलिए वो डिसाइट करता है कि वो अपनी जान दे देगा फिर वो एक पूल से कूत कर अपनी जान देने ही वाला होता है कि तब ह पर नदाल आ जाता है और उसे समझाने लगता है अब अलादिन भी नदाल की बात को मान जाता है और वो अपने मरने का प्लैन कैंसिल कर देता है फिर अगले दिन अलादिन नदाल के साथ मिलकर बहुती मुश्किल से उस ओटल के कमरे में चला जाता है और वहाँ पर वो नक पर तभी वहाँ पर जोई आ जाती है और उसको देखते ही अलादिन अपना मन बदल देता है। और वो एलान करता है कि वाडिया में अब डिक्टेटर्शिप नहीं होगी बल्कि वहाँ पर सिर्फ डेमोक्रैसी होगी। अब ये सुनकर सभी लोग खुश हो जाते हैं पर तभी वहाँ पर तामीर अलादिन पर गोली चला देता है।